हेलो गाइज, वेलकम बैक टो और चैनल कॉर्परेट कहानी गाइज, मैंने काफी दिनों से वीडियो अपलोड नहीं किया था तो मुझे भी काफी अफसोस हो रहा था या आपनों से इंटरेक्ट नहीं कर पादा हूँ तो काफी दिनों बाद फिर से मैं वापस आया हूँ तो आज मैं उस important topic की बात कर रहा हूँ जो कि आपको जानने की curiosity होगी क्योंकि पिछले दो वीडियो में मैंने on-site की बात की थी अब उसी series को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात कर रहे हैं salary during on-site की यानि जब आप TCS में होते हैं तो किस country में जाते हैं तो कितनी salary मिलती है इस पर हम आज बात करेंगे तो एक दो example मैं बाहर की companies का भी दूँगा जो लोग यहां से select होकर वहां गये थे और उनको कैसा feel हुआ इन चीज़ों का भी example दूँगा प्लस सबसे मेरे जो focus होगा वो TCS ही होगा क्योंकि मैं TCS वालों को ज़्यदा करीब से जानता हूँ जो कि on-site गया है तो guys इससे पहले कि मैं आगे बढ़ू एक आद चीज़ हैं और बता दूँ आपको कि हमारे पास जो हमारा यह भी channel है इस पर एक playlist बनी वी है all about TCS उसमें आपको सारा knowledge मिल जाएगा इवन आप TCS जोइन कर रहे हैं उसका आप resign कर रहे हैं उसका और अंदर की क्या क्या चीज़े हैं leaves कौन कौन सी हैं सारी चीज़े हैं उस playlist में आपको मिल जाएगी काफी मेहनत से बनाया है सबसे पहले बात करते हैं एक ऐसे बन्दे की जो ITA था जिनका package 8-10 लाग था TCS के अंदर और वो जाता है साओधी अरभिया तो वहाँ पर जो गए उनको लाइक वहाँ पर जो ऐसा हुआ कि वो short term के लिए गए था चार-पाच मन्थ के लिए तो इस case में उनको क्या हुआ था उनको यहाँ की जो salary मिल लही थी वो continue थी वो उनको मिल लही थी इसके इलावा वहाँ पर उनको accommodation और खाने पिने का ख़चा मिल लहा था उसमें around guys उनको 10,000 रियाल मिल लहा था 10,000 मिल लहा था उसके साथ साथ क्या हो रहा था उनको TCS accommodation प्रोवाइड कर रही थी तो उसके से पैसे काट रही थी यानि 2500 से 3000 रियाल उनके कट जा रहे थे और खाने का जो ख़चा हो रहा था वो अलग हो रहा था वो like 1500 रियाल वो हो रहा था तो इस तरह से उनको वहाँ पर with TCS accommodation बच रहा था वो था डेर से 2 लाग के कड़ी फिर उन्होंने क्या किया वहाँ पर तिक्रम लगाया उन्होंने लोगों से बात की कि हाँ पर कैसे पैसे ज़्यादा बचाया जाए तो जो पुराने उनके लोग थे जो कि वहाँ पर पहले से थे उनके कॉलिक थे उन्होंने बताया कि आप TCS के accommodation में पैसा वेस्ट मत करो आप एक कोई ऐसा outside accommodation ढून लो और TCS के accommodation छोड़ दो तो उन्होंने वही काम किया TCS का accommodation बहुत हाइफाई उनको मिला हुआ था बहुत अच्छी फैसलिटी के साथ उन्होंने उसको छोड़ दिया उसके बाद उन्होंने जोइन कर ली एक छोड़ी सी जगह पर जहां पर उनको एक room मिल गया था काफी अच्छा room था काफी अच्छी facilities थी वहाँ पर तो वहाँ पर वो चले गए वहाँ से गाईज उनको धाई लाग रुपे पर मंत बच रहे थे इस तरह से तो उन्होंने बताया कि जो TCS का जो वियाद वगरा का जो on-site है वो काफी अच्छा है अब इस रीजन से अच्छा है कि वहाँ पर जादा आपको कलबिंग और इस तरह की डांसिंग बार वगरा नहीं है तो वहाँ पर उतना ज़्यादा खर्चा नहीं होता है बस खाने का ही खर्चा होता है तो आप तो शायद वो भी वहाँ पर होने लगा है लेकिन फिर भी बागी कंपनी कंट्रीज से कम है और इतना ज़्यादा घूमने का भी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा घूमेंगे इधर उधर जाएंगे साइट सींग करेंगे तो एक और ये भी फैक्टर है तो इसकी वज़ा से क्या होता है वहाँ पर आपकी बचत अच्छी खाजी हो जाती है अब मैं बात कर रहा हूँ ऐसी कंट्री की जगा पर जो है वो असया में ही है और वहाँ पर भी लोग काफी जाते हैं TCS के फुरू तो बहुत जादा जाते हैं वहां की बात कर रहा है वो है Malaysia Malaysia के लिए ओंसाइट होता है इंडोनेशिया के लिए भी ओंसाइट होता है लेकिन Malaysia के बारे मुझे जादा जान करें कोई कि मैंने उस बंदे से बात की जो की Malaysia में है तो मलेशिया में guys क्या हो रहा है उनकी जो salary है जो इंडियन salary है उनकी अभी TCS में वो लगवख 15 के करीब है यानि उनका cut putा के 1,00,000 रुपए यहाँ पर आता है लेकिन वो मलेशिया में है अभी तो वही salary उनकी वहाँ पर double है तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं और वो जो बंदा है वो assistant consultant है यानि अगर आप ITA होंगे तो शायद उसमें थोड़ा सा कम होगा तो एक लाख यहाँ आता है एक लाख वहाँ आता है तो उनको थोड़ी सी वहाँ पर बचत हो जाती है compared to other countries वहाँ पर उतनी बचत नहीं है लेकिन दूसरा फाइदा वहाँ पर यह है तो यह एक benefit है उसके बाद बात करते हैं एक दूसरे company की एक company है testing and verification करके तो वहाँ पर एक बंदे का selection हुआ था जब मैं दो तीन साल पहले जब मैं फ्रेशर था तब मुझे पाच्छे साल पहले जब मैं फ्रेशर था तब ही मुझे उनके बारे मालुम चला था testing and verification में वो थे तो उनका job directly वहीं लगा था UK में वो UK गए तो उन्होंने बताया कि उनको वहाँ पर 4000 पॉंड मिलता था वो लाइक दो तीन साल का यह experience था वो आपको उसमें थे electronics का जो chip वगरा designing होता है इसको VLSI वगरा बोला जाता है उसमें थे तो उनको वहाँ पर 4000 पॉं यानि अगर आप चार लाग के package में वहाँ पर जॉइन करते हैं इंडिया का चार लाग का package अगर होता है उसके बाद अगर आपको वहाँ पर offer मिलता है तो वहाँ पर आपको 5000 पॉंड तक मिलेगा उन्होंने बताया कि वहाँ पर खर्चा भी बहुँ जादा है और वहाँ प अपनी के थुरू बागी अब मैं बात कर रहा हूं TCS के थुरू क्या होता TCS के थुरू क्या होता गाइस TCS UK वगरा भेजने के लिए थोड़े टाइम तक आपको यह लाती है अट लिस्ट आपको ITA बोलने बोलती है तब जाकर आपको भेजती है उसमें भी गाइस आपकी स चांसे हैं स्विच के तो यह एक और एडिशन है UK में उसके इलावा गाइस यूरोपियन कंट्री में भेजती है जैसे कि स्विजर लैंड में वहाँ पर भी 2.5 लाग ही बचते हैं अगर आप like ITA से उपर हैं ITA से नीचे हैं तो वहाँ पर उससे थोड़े कम बचते हैं तो इस तरह से गाइस on-site का salary का scenario होता है PCS में आजकल अब मैं बात कर रहा हूं गाइस अगर आपको like on-site मिल गया है तो आपको वहाँ पर और क्या-क्या benefits हो सकते हैं सबसे बड़ा benefits ही हो सकता है गाइस अगर आप like Canada में चले गए on-site वहाँ पर आपको क्या होगा है वहाँ पर आप Canada के लिए अगर आप PR के लिए अपलाए करेंगे भर्माने रिजिदेंसी के लिए तो वहाँ पर आपका Canadian experience count होगा जो आपके CRS score जो कि Canada जाने के लिए ज़रूरी होता है like 400-400-500 करके score होता है CRS उसमें एक addition हो जाएगा ये एक benefit है दुसरा benefit ये है कि आप वहीं के वहीं नहीं है कि salary मिलती है वहाँ आप पे और सारे additional benefits भी हैं जो कि आपको काफी फायदा पहुचा सकते हैं मैंने आप benefits की बात कर लिए अब थोड़ी मैं disadvantages की बात करता हूँ सबसे बदा disadvantage ये है guys अगर आप अपनी spouse के साथ जाते हैं और she is not working तो क्या होगा आपका ज्यादा बच महंगा होगा और food भी थोड़ा वहाँ पर जैसे इंडिया के हिसाप से वैसा नहीं है और काफी कमिया है जैसे कि आपको लेक बारबर के पास जाना है वह बहुत महंगा है अगर आपको आपको कुछ काम कराना है घर में electrician को बलाना है तो वह बहुत महंगा है तो इस तरह से जो चीज़ा है वो वहाँ पर काफी struggle वाली है इंडिया की तरह easy नहीं है कि आप किसी plumber को बुला लिया 500 में आपका काम हो गया वहाँ पर ज्यादा ज्यादा आपको लगेगा तो यह सब disadvantages है यह सब को सोच के जाए और सबसे बड़ा like problem यह हो जाता है कि आप काफी अच्छ on-site के benefits भी हैं on-site के disadvantages भी हैं आप लोग अब बहतर judge कर रहा होंगे कि आपको जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए और guys आगे भी मैं कुछ videos बनाओंगा जो की lay-off बगएर पर based होगा जो lay-off चल रहा है उससे हमें क्या फायदा होगा क्या नुकसान होगा तो इन सब पर इसी तरह से आप बने रहिए और on-site series को आगे बढ़ाएंगे अगर कुछ और topic मुझे समझ में आया तो मैं और आप लोगों को highlight करके focus करके बताने कोशिश करूंगा और आपको बताऊंगा कि क्या-क्या like IT industry में हो रहा है जैसे कि मैं आपको हमेशा अपने videos में बताता ह तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में जानते हैं next topic के बारे में thanks for watching, bye bye